तो दोस्तो अगर आपने चैनल को भी तक सब्सक्राइब ने किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजे सब्सक्राइब बेटन को प्रेस करके और उसके बाद जो नॉट्फिकेशन बैल आती उसको जरूर प्रेस कर लिजे काई चाकी में जब भी कोई टेक्स लेटेड और यहां पर आता है 398 रूपीज का प्लैन तो वैसा ही यहां पर एटेल भी ले आया है और एटेल यहां पर फुल कॉंपेटिशन में लगा है जियो से तो क्या देखते हैं अपकी बार एटेल ने कुछ बराबरी कर पाया है जियो किया नहीं कर पाया है जाने कि लिज़ विद लाइक शेयर चेनल को सबस्क्राइब जरूर से क हएक तो चरण लिते हैं है है यह डोस्तों कर बात करते हैं यहां पर कि यहां पर जियो की दक्र में आपर मिसा प्लाइन लाता एप same price का कभी-कभी ले आता है कभी-कभी यहाँ पथोड़ा default लाता है Jio का जो आपका 398 का आता है वो आपको मिलता है 7 days की validity Airtel आपको जो 398 rupees में आपको जो provide करा रहा है वो भी 70 days की validity यहाँ पर provide करा है मतलब 70 days, 70 दिन और 70 दिन यहाँ पर आपको provide करा रहा है 90 SMS यहां पर दे रहा है, आपको Airtel 90 SMS और यहां पर आपको JIO देता है, वह 100 SMS आपको देता है अब बात करते हैं Limited OSCalls की तो COMMTed OSCalls में भी हापको jio नहीं पर Free मिलते हो ADSコm and刑़ यहाँ फिर्दमिल जाती है लेकिन अब बात आती है डाटा की तो डाटा है यहाँ पर आपको जियो देता है 2GB डाटा और वहीं आपको जो एटल दे रहा है वो मिला है 1.5GB डाटा हाला कि यह प्लैन हर जगे उपलब्ध है तो मुझे यह प्लैन यहाँ पर एटल का अच्छा लगा लगा कि यहाँ जीयो को मतलब एक बराबरी वाला प्लैन है और ऐसा नहीं लगा कि एटल के जो यूजर्स है उनको बहुत जल्दी स्विच करने की जूरत लगेगी यहाँ पर जीयो में क्योंकि वहाँ पर एटल में काफी अच्छा यहां पर यह प्रोवाइड पर करा रहे हैं प्लान और इंका जो नेटवर्क है वो भी काफी यहां पर इस्टेबल यहां पर मिल जाता है तो दोस्तों अगर आज की वीडियो आप लोग को पसंद आए हो इसे प्लीज लाइक कर दीजिए सब्सक्राइब पहले